नमस्कार दोस्तों, पिछले एक वर्ष में आपने देखा होगा कि crude oil के बारे में काफी चर्चा हुई है। इनफैक्ट रिसेंटली भी आपने देखा होगा कि भारत के अंदर जिस तरह से पेट्रोल और डीजल के दाम बढ़े हैं उसको लेकर भी हमने काफी सारे वीडियोस बनाए हैं। लेकिन यहां पर एक और न्यूज सामने आ रहा है और वो ये है कि भारत का जो सप्लायर्स है वो कहां से, भारत कहां से ऑयल मंगाता है। ज्यादातर अगर आप देखोगे तो Middle East का जो एरिया है, इराक हो गया, सऊदी अरब हो गया, यूएई हो गया, वहीं से हम ज्यादातर ऑयल मंगाते हैं। लेकिन रिसेंटली कुछ ऐसी चीजें हुई हैं जिसकी वजह से भारत के अंदर जो कंपनीज हैं, स्पेशली जो स्टेट ओन्ड कंपनीज हैं, बीपीसीएल, इंडियन ऑयल, इन सब ने क्या किया है कि जो अपना परचेज है उसको Middle East से शिफ्ट करके अफ्रीका और नॉर्थ अमेरिका करने की कोशिश की जा रही है। तो इसका रीजन क्या है बेसिकली उसको हम देखेंगे, प्लस ऑयल के बारे में भी अलग-अलग प्रकार के जो होते हैं उसको भी मैं आपको आखिरी में बताऊंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है study iq आपके लिए स्मार्ट कोर्सेज, जिसके थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन और भी ज्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो यहां पर सबसे पहले देखते हैं दोस्तों हुआ क्या है, एग्जैक्टली हम क्या पढ़ रहे हैं। तो यहां पर क्या बताया जा रहा है कि भारत के अंदर जो रिफाइनरीज हैं, रिफाइनरीज कौन है, वहीं से जो, जो आप ऑयल खरीदते हो ना, बीपीसीएल, इंडियन ऑयल हो गया, उनके खुद के रिफाइनरीज हैं। रिफाइनरी क्या होता है, जैसे बाहर से crude oil आता है तो ये तो एक ही होता है, crude oil हो गया, उसको डिस्टिलेशन प्रोसेस के थ्रू रिफाइन किया जाता है, पेट्रोल, डीजल, जेट फ्यूल अलग-अलग प्रकार में बांटा जाता है, केरोसिन, और फिर उसके नीचे सबसे खराब होता है। तो यहां पर क्या है कि जो हम ऑयल मंगाते हैं बाहर से वो crude oil के फॉर्म में आता है और फिर यहां पर रिफाइन किया जाता है। तो भारत के अंदर जो रिफाइनर्स हैं वो क्या कर रहे हैं कि अपना जो परचेज है स्पॉट का, अब इसको भी आपको समझने की जरूरत है, जो हम खरीदते हैं ना, जो कंपनीज खरीदती हैं, आपने सुना होगा कि पहले से ही कई बार डील हो जाता है। तो यहां पर एक होता है स्पॉट का प्राइस और दूसरा होता है, अ, जिसको कहते हैं फ्यूचर प्राइस। तो सपोज, अ, बीपीसीएल है, फॉर एग्जांपल हम लेते हैं, बीपीसीएल ने, अ, सऊदी अरब के साथ डील कर लिया कि 6 महीने के बाद आपको, अ, 1000 बैरल, अ, जो crude oil है वो हम खरीदेंगे, लेकिन 6 महीने बाद खरीदेंगे, लेकिन उसका जो प्राइस है वो एक तरह से डिटरमाइन हो जाएगा कितने प्राइस पर खरीदा जाएगा, तो वो फ्यूचर का प्राइस हो जाता है। लेकिन स्पॉट का प्राइस ये होता है कि, अ, अभी प्रेजेंट में मुझे आवश्यकता है, अभी प्रेजेंट में क्या प्राइस चल रहा है, तो हो सकता है सपोज मैं कहता हूं अभी प्रेजेंट में प्राइस चल रहा है फिफ्टी डॉलर पर बैरल, ठीक है। फ्यूचर का हो सकता है कि ये सिक्सटी डॉलर भी हो सकता है और हो सकता है ये, अ, फोर्टी डॉलर भी हो जाए, डिपेंड करता है, वो अलग-अलग सिनेरियोज में होता है, तो वो फ्यूचर का होता है। तो यूजुअली अगर आप देखोगे तो जो कंपनीज है वो क्या करती हैं कि सडन इंक्रीज और डिक्रीज प्राइस में जो होता है crude oil के, उससे बचने के लिए यहां पर वो फ्यूचर में ज्यादा डील करते हैं। मतलब कि 100% है जो ऑयल मंगा जा-, मंगाया जाता है तो ज्यादातर ये देखा जाता है कि, अ, 75%, 80% जो है वो फ्यूचर के प्राइस पर हम मंगाते हैं और बाकी का जो 20-25% है यूजुअली क्या होता है वो हम स्पॉट के प्राइस पर मंगाते हैं। ऐसा कंपनीज करती हैं। तो यहां पर याद रखना, हम फ्यूचर के प्राइस के बारे में बात नहीं कर रहे हैं, जो स्पॉट में जो तुरंत खरीदा जाता है उसकी संख्या अब इंडियन रिफाइनर्स क्या कर रहे हैं, वो जो खरीदते हैं उसको Middle East से शिफ्ट करके अब हम कहां से खरीद रहे हैं, अफ्रीका और नॉर्थ अमेरिका से। मतलब कि धीरे-धीरे ये शिफ्ट देखने को मिल रहा है।
और इसका मेन कारण क्या है? मेन कारण यह है कि Middle East के अंदर अगर आप देखोगे, स्पेशली सऊदी अरब हो गया, इराक हो गया, उन्होंने क्या किया है कि अपना जो प्रोडक्शन है, सप्लाई है, उसको वो कट करते जा रहे हैं। अब सोच के देखो, सप्लाई कम होगा तो क्या होगा, मतलब धीरे धीरे प्राइस बढ़ेगा। इसका मतलब यह हुआ कि स्पॉट के अंदर जो प्राइस है, आपने देखा होगा रिसेंटली crude oil के प्राइस धीरे धीरे बढ़ गए हैं, सिक्सटी डॉलर पर बैरल की भी ऊपर चला गया है। इसकी वजह से भारत के जो रिफाइनर्स हैं वो क्या कर रहे हैं, ज्यादा ऑयल अब अफ्रीका और नॉर्थ अमेरिका से मंगा रहे हैं। इनफैक्ट ये भी बताया गया है कि भारत, जो कि विश्व में अगर आप देखोगे तो तीसरा लार्जेस्ट ऑयल मार्केट है जब हम खरीदने की बात करते हैं, तो यहां पर 10% से बढ़कर 15% होने वाला है। जो स्पॉट के अंदर जो प्राइसेस की हम बात कर रहे हैं, स्पॉट के थ्रू मंगाते हैं, ये 10% से बढ़कर 15% का जंप हमें देखने को मिलेगा। और जैसा मैंने बताया कि भारत के जो मेन सप्लायर्स थे अभी तक, अभी भी हैं एक तरह से सऊदी अरब, इराक, ये लोग यहां पर धीरे धीरे ओपेक जो पूरा देश है, इसको भी मैं आपको बताऊंगा आखिरी में, ये लोग आउटपुट में थोड़ा कमी ला रहे हैं ताकि वो प्राइस बढ़ाया जा सके और उनको फायदा हो। इसकी वजह से क्या हुआ है कि क्योंकि यहां पर प्राइस बढ़ रहा है, सऊदी अरब और बाकी के जो देश हैं वो आउटपुट में कमी ला रहे हैं, इसका फायदा एक तरह से यूएस और अफ्रीका को देखने को मिल रहा है। जो अपॉर्चुनिटी है वो लेने की कोशिश कर रहे हैं यूएस और अफ्रीका। कैसे? यहां पर आप देख सकते हो स्पेशली यूएस हो गया, नाइजीरिया हो गया, यहां से जो ऑयल आता है, अब इसको भी आपको समझने की आवश्यकता है। देखो, जो यूएस और नाइजीरिया से ऑयल का प्रोडक्शन होता है, पूरे विश्व के अंदर जहां जहां भी crude oil मिलता है तो सभी crude oil एक तरह के नहीं होते हैं। जो यूएस और नाइजीरिया और जो अफ्रीका का रीजन है, वेस्ट अफ्रीका का है, वहां से जो crude oil आता है उसमें अगर आप देखोगे तो उससे गैसोलीन ज्यादा हम प्रोड्यूस कर सकते हैं। मैंने आपको बताया ना, डिस्टिलेशन रिफाइनरीज के थ्रू उसको डिस्टिल किया जाता है। तो अगर हम सऊदी अरब की बात करें, Middle East से जो ऑयल आता है उससे डीजल, बाकी डीजल जैसी जो प्रोडक्शन है वो ज्यादा आप कर सकते हो। लेकिन नाइजीरिया और यूएस से जो ऑयल आता है उसमें गैसोलीन, गैसोलीन ध्यान रखना, इसको पेट्रोल ही कहा जाता है। यूएस और बाकी देशों में उसको गैसोलीन नाम बोलते हैं, और लेकिन भारत के अंदर इसको पेट्रोल नाम से ही बोलते हैं। तो इससे आप पेट्रोल ज्यादा मंगा सकते हो। अब सोचो क्या हुआ था कोविड नाइनटीन में, आपने देखा होगा लोग पब्लिक ट्रांसपोर्ट को छोड़कर किधर जा रहे थे, प्राइवेट कार की तरफ जा रहे थे, जिसकी वजह से यहां पर पेट्रोल का डिमांड बढ़ रहा था और घर के अंदर कुकिंग हो रहा था, बाहर कम खाया जा रहा था। इसकी वजह से क्या हो रहा था, जो, जो कुकिंग गैस होता है वो भी आपका नाइजीरिया और यूएस से ज्यादा निकलता है, उनके जो crude oil आते हैं उसके थ्रू यहां पर। तो इसकी वजह से क्या हुआ है कि इन देशों के लिए अपॉर्चुनिटी आ गई है कोविड नाइनटीन पैंडेमिक में। लेकिन जो सऊदी अरब बाकी देशों में जो प्रोडक्शन होता है उससे डीजल आप ज्यादा कर सकते हो, तो डीजल में यहां पर उतना डिमांड बढ़ा नहीं है, लेकिन पेट्रोल और बाकी चीजों में अचानक से डिमांड बढ़ गया है। यहां पर मैं आपको बताता हूं कि ये जो इंक्रीज है स्पॉट क्रूड परचेज में, यहां पर भारत पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन की अगर हम बात करें तो इन्होंने अपना जो प्रपोर्शन है उसको 30% से बढ़ाकर 45% कर दिया। मतलब वो लोग क्या करते थे अभी तक कि 30% अपना परचेज स्पॉट के थ्रू करते थे। मैंने आपको बता दिया पहले स्पॉट क्या होता है, और फ्यूचर का परचेज उनका 70% होता था। लेकिन अभी क्या हो गया है कि स्पॉट का जो परसेंटेज है उन्होंने वो 45% परचेज जो है स्पॉट के थ्रू कर रहे हैं और बाकी का 55% अब वो फ्यूचर के थ्रू कर रहे हैं, क्योंकि उनको दिख रहा है कि यूएस और अफ्रीका जैसे देशों से मंगाना उनके लिए बेहतर होगा। और मीडियम टर्म में बताया जा रहा है कि 40% के आसपास जो सप्लाई है वो स्पॉट के थ्रू करेंगे। लेकिन यहां पर एक सबसे बड़ा क्वेश्चन आता है कि ये शिफ्ट क्यों हुआ है, और इसका रीजन मैंने आपको पहले ही बता दिया वीडियो के यहीं पर। अभी मैंने आपको बताया था कि जो कोविड नाइनटीन पेंडेमिक आया उसकी वजह से डीजल की डिमांड उतनी नहीं बढ़ी है, यहां पर जो गैसोलीन है, जो पेट्रोल है और जो कुकिंग गैस है उसकी डिमांड बढ़ गई है, लिक्विफाइड एलपीजी जिसको हम कहते हैं। और ये इस तरह की चीजें आप यूएस और नाइजीरिया जैसे देशों से ज्यादा बेहतर तरीके से निकाल सकते हो उनके crude oil से, इसकी वजह से यहां पर उनकी डिमांड बढ़ गई है। लीडिंग टू दिस शिफ्ट यहां पर आप देख सकते हो नॉर्थ सी हो गया, वेस्ट अफ्रीका हो गया, यूएस शेल गैस, ये लोग ज्यादातर एलपीजी और गैसोलीन प्रोड्यूस करते हैं। नाइजीरिया का इनफैक्ट मैं आपको बता दूं जो आंकड़ा सामने दिया है सरकार ने, तो नाइजीरिया से जितना हम मंगाते थे दिसंबर के महीने में 68% का जंप आया है, 68% का। यूएस से हम जो मंगाते थे, ऑयल परचेस करते थे, उसमें 77 परचेस का जंप आया है, ये आप क्लियरली देखने को मिलेगा। लेकिन यहां पर क्वेश्चन आता है क्या ये टेम्पररी है, क्या कोविड नाइनटीन को देखते हुए है? ऐसा लगता नहीं है, क्योंकि आपने देखा होगा एक बार हमें आदत लग जाती है प्राइवेट कार से जाने की या फिर अपने स्पेस में रहने की, और घर पर मतलब कि अगर आप प्राइवेट कार में एक बार घूमने लग गए तो क्या आप जल्दी शिफ्ट करोगे पब्लिक ट्रांसपोर्ट में? ऐसा कम लगता है। तो कहीं ना कहीं ऐसा बताया जा रहा है कि शायद ये जो चेंज है वो मीडियम टर्म में तो आपको ऐसा ही शायद देखने को मिलेगा। और जो रिफाइनरीज हैं वो भी ज्यादा ट्राई करेंगे कि पेट्रोल और इसके जो प्रोडक्शन है वो हम ज्यादा करें। इनफैक्ट यहां पर आप देख सकते हो कि बीपीसीएल ने जो अपना रिफाइनरीज हैं वो ओवर कैपेसिटी में प्रोडक्शन कर रहे हैं, उनकी कैपेसिटी जितनी है उसका 113% उन्होंने रिफाइनरी के थ्रू प्रोडक्शन किया है अपना। तो ये शिफ्ट हमें लगातार देखने को मिल रहा है। लेकिन यहां पर एक और मैं प्रोडक्शन के कट के कर, की बात करना चाहूंगा तो ओपेक देशों के बारे में आपने सुना होगा। देखो पहले ये समझ लो ओपेक और ओपेक प्लस क्या होता है। ओपेक में टोटल 14 कंट्रीज आते हैं। ये जो डार्क कलर में आप देख रहे हो, सऊदी अरब हो गया, यहां पर ए, आ, आ, आपका इराक हो गया, ठीक है, कतर हो गया, यूएई हो गया। इसके अलावा यहां पर आप देख सकते हो अफ्रीका में बहुत सारे आपको देख, देखने को मिलेंगे, साउथ अमेरिका में वेनेजुएला है आपको देखने को मिलेगा। तो ये टोटल मिलाकर करीब 14 देश होते हैं। लेकिन इसके अलावा ओपेक प्लस इसमें और देश आ जाते हैं। इन सभी देश के नाम यहां पर मैंने लिख दिया है, अजरबैजान, बहरीन, ये जो लाइट ब्लू कलर में रशिया भी ओपेक का पार्ट नहीं है लेकिन ओपेक प्लस के अंदर इसको बोला जाता है। तो ये लोग बेसिकली क्या कर रहे हैं कि इन्होंने डिसाइड किया था पैंडेमिक के समय जब लॉकडाउन चल रहा था पिछले साल, तो अचानक से प्राइस गिर गया था, आपने देखा होगा किस तरह से, इसके लिए सप्लाई कट करना स्टार्ट कर दिया। तो 9.7 मिलियन बैरल्स पर डे ये लोग सप्लाई कट करना स्टार्ट कर दिए थे। तो यहां पर वापस से वो जो प्रोडक्शन का सप्लाई रुका था वो आने तो लगा है, लेकिन सऊदी अरब जो कि बहुत ज्यादा प्रोड्यूस करता है वो अभी भी कट कर रहा है सप्लाई में, जिसकी वजह से ऐसा देखने को मिल रहा है कि प्राइसेस आगे आने वाले समय में यहां पर बढ़ते हुए देखने को मिल सकता है। तो चलिए ये पूरा वीडियो था, लेकिन जाने से पहले यहां पर आप देख सकते हो कि जो ऑयल की हम बात करते हैं, crude oil की बात करते हैं, वो आपको अलग-अलग टाइप के मिलेंगे। बहुत ज्यादा डार्क होगा, कोई थिन होगा, कोई थिक होगा, अलग-अलग प्रकार के आप कलर में भी डिफरेंस देखने को मिलेगा। तो जैसे जो बहुत लाइट होता है वो Crude oil जो सबसे लाइट होता है उसको अगर आप ओपन में रखोगे तो जल्दी इवेपोरेट हो जाएगा। इस तरह के जो फ्यूल होते हैं वो जेट फ्यूल के अंदर इस्तेमाल किए जाते हैं, ठीक है। तो ये होता है लाइट ऑयल हो गया, जैसे बाकी के ग्रेड वन के ऑयल होते हैं, फिर मीडियम होता है, फिर हैवी फ्यूल होता है। हैवी फ्यूल मतलब बहुत बहुत ज्यादा पोल्यूट करता है, जैसे कि बंकर्स वगैरह हो गया, शिप्स वगैरह में यूज किया जाता है। तो ये मेन डिफरेंस है, मतलब अलग अलग जोग्राफिकल जो लोकेशंस हैं, यूएस के अंदर अलग प्रकार का मिलेगा, Middle East में अलग प्रकार का मिलेगा, इधर आपको अलग प्रकार का मिलेगा। तो डिपेंड करता है कहां से वो प्रोडक्शन आ रहा है, इसके ऊपर काफी हद तक देखने को मिलता है। तो यूएस का जैसे हम इसको कहते हैं वेस्ट टेक्सास इंटरमीडिएट, यही वाला हुआ था जो नेगेटिव में चला गया था, नेगेटिव फोर्टी डॉलर के आसपास चला गया था इसका प्राइस पिछले साल, आपको याद होगा। इसके अलावा ब्रेंट क्रूड आपने सुना होगा, ब्रेंट क्रूड क्या होता है, ये वाला जो एरिया है पूरा, यहां से जो प्रोडक्शन होता है उसको ब्रेंट क्रूड वाला कहते हैं। फिर ओपेक वाला होता है, ओपेक का मतलब ये जितने भी ओपेक देश मैंने आपको बताए उनका क्या प्राइस है, ठीक है, इस तरह से भी काउंट किया जाता है कई बार। तो ये पूरा वीडियो था दोस्तों रिगार्डिंग जो भारत का शिफ्ट हमें देखने को मिल रहा है from Middle East to Africa and North America, इसके बारे में काफी डिटेल से मैंने आपको बता दिया है। जाने से पहले आपको बताना है भारत के अंदर जो प्रोडक्शन है, ध्यान रखना पेट्रोलियम क्रूड की हम बात करें, ऑन शोर एंड ऑफ शोर दोनों की बात कर रहे हैं। यहां पर सबसे ज्यादा प्रोडक्शन आपको कहां पर देखने को मिलेगा, कौन से राज्य में, इसका जो राइट आंसर है मैं अपने इंस्टाग्राम पर तो डालूंगा ही, अगर आप इंस्टा पे नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हैं। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेज करना चाहते हैं, study iq ऐप पर जा सकते हैं। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.